अगर आप अपने घर पर बैठकर मोटा पैसा कमाना चाहते हो और अपने घर पर ही बैठकर सरकारी नौकरी करना चाहते हो तो इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखिए। दूसरा, इस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, जिससे आपके पास ऐसी ही सरकारी योजना और सरकारी भर्तियों के नोटिफिकेशन प्रॉपर तरीके से आ सकें। और इस वीडियो को कीजिए जरूर आप एक लाइक। लाइक करने से हमें मिलता है आपकी तरफ से एक प्रोत्साहन और हम लोग आप लोगों के लिए करते हैं फिर और ज्यादा मेहनत। तो चलिए चलते हैं जानकारी तरफ। नमस्कार, मैं हूं गौरव शर्मा और आप लोग देख रहे हो advise and education. ये योजना है आपकी डिपो होल्डर की, डिपो होल्डर हरियाणा। बहुत मोटा पैसा है, मोटा पैसा। आज की डेट में डिपो होल्डर ऐसे समझो जैसे भैया कोई बहुत बड़ा सरकारी कर्मचारी, यानी कि पीजीटी लेक्चरर, इतनी इनकम होती है। अप्लाई की अगर मैं आपसे बात करूं तो स्टार्ट है, और लास्ट डेट की अगर मैं आपसे बात करूं तो भैया 8 अगस्त है 2024। रुकिए रुकिए, कहीं जाइए मत। आपको मैं ये भी बताने वाला हूं कि इस डिपो होल्डर को लेने के लिए आपको किन डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी। असलियत में तो आपको डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी। अब फॉर्म आपके हैं भैया ऑनलाइन। सबसे पहले इस बात को समझिए, आपको ट्वेल्थ पास होना चाहिए। दूसरा, आपकी एज, आपकी एज होनी चाहिए 21 से 45 साल। और ये डिपो होल्डर मेल और फीमेल दोनों के लिए है, चाहे लड़का भरे या लड़की। लेकिन ध्यान रखना, लड़की को ज्यादा प्रेफरेंस देना, लड़की के नाम पे बहुत जल्दी नंबर आता है। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इसमें प्रोसीजर क्या है, शॉर्ट लिस्ट कैसे होते हैं। इसमें आपको कंप्यूटर आना चाहिए और कंप्यूटर में भी आपके पास सर्टिफिकेट कोर्स होना चाहिए, डिप्लोमा हो चल जाएगा। सर्टिफिकेट कोर्स होता है आपका 3 महीने का। 3 महीने का कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है, किसी भी प्राइवेट इंस्टीट्यूट से बनवा लीजिए, फॉर्म भर दीजिए, ऑनलाइन फॉर्म है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि भैया आपको पड़ेगी डॉक्यूमेंट्स जरूरत, ये है सबसे ज्यादा जरूरी डॉक्यूमेंट्स, ये आपको बनवाने हैं। लिख लीजिए, नंबर 1 फैमिली आईडी।
फैमिली आईडी, फैमिली आईडी के बारे में आपको एक बात बताऊंगा, इसीलिए आप मेरे साथ बस बने रहिए अंत तक। दूसरे नंबर पर आधार, ये सब पर ही होता है। तीसरा वोटर कार्ड। फोर्थ नंबर पे आपके पास टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट। फिफ्थ नंबर पे अगर आप एससी सर्टिफिकेट है आपके पास, एससी या एसटी, तो उनको प्रीफरेंस पहले दी जाएगी जहां पर एससी एसटी को आरक्षण है। और 2023 का बना होना चाहिए, नहीं बना तो अभी बनवा लीजिए 2023 का। सिक्स्थ नंबर पे कंप्यूटर सर्टिफिकेट। अब जो सबसे ज्यादा जरूरी है वो है आपका सातवें नंबर पर पैन कार्ड। आठवें नंबर पे अंडरटेकिंग नो क्रिमिनल केस, तहसील से बनता है नो अंडरटेकिंग। उसके लिए आपको एक या दो गवाहों की जरूरत पड़ेगी कि सर हमने कभी भी कोई क्राइम नहीं किया, इसीलिए हमें डिपो होल्डर का लाइसेंस दिया जाए। वो होता है अंडरटेकिंग, तहसील से बनेगा। दोबारा सुन लीजिए, तहसील से। दो आपको गवाह की जरूरत पड़ेगी और हो सकता है कि आपको तहसील में गवाह मिल जाए। जब आपको कम, आपका कंप्यूटर वाला आपको ये सर्टिफिकेट बनाएगा तो आपको बता देगा सारी बात। नौवें नंबर पे एक और अंडरटेकिंग थाने का, कि आपका कोई अभी ताजा ताजा मामला तो दर्ज नहीं है, दर्ज नहीं है, वो, वो चाहिएगा। दसवां एक अंडरटेकिंग और चाहिएगा आपको, वो दसवां अंडरटेकिंग है आपका कि आपके घर में किसी के पास डिपो नहीं है, डिपो नहीं है, ये आपको लिख कर देना होगा। ये लिख कर देगा आपका नंबरदार, सरपंच, ठीक है। जब आप अपना फॉर्म फिल कर दोगे तो उस फॉर्म पर नंबरदार, सरपंच या जो भी आपको आपका सीएससी वाला या कंप्यूटर वाला बताएगा उसी के पास चले जाना, उस पर उसको साइन करा लेना। साइन कराने के बाद फिर दोबारा उसे कंप्यूटर वाले के पास आना है आपको, और कंप्यूटर वाला फिर उसको पीडीएफ बनाकर अपलोड कर देगा। अब मैं आपको बता दूं इसमें वैकेंसीज।
वैकेंसीज कितनी है, यानी कि भर्तियां कितनी हैं। टोटल भर्तियां हैं भैया तीन हजार दो सौ चौबीस, तीन हजार दो सौ चौबीस डिपो के आपको लाइसेंस मिलने वाले हैं, ठीक है। ध्यान रहे लड़कियों को ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा फॉर्म फिल करवाएं, क्योंकि यहाँ लड़कियों को प्रीफरेंस ज्यादा मिलने का चांस है, ठीक है। और एक ग्यारहवें नंबर पर इनकम सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट तहसीलदार द्वारा, तहसीलदार द्वारा हो या एसडीएम द्वारा हो, चल जाएगा, ठीक है। और ध्यान रहे, मैंने अभी आपसे कहा था कि आपको एक बात मैं अंत में बताऊंगा फैमिली आईडी से संबंधित। आपकी फैमिली आईडी में चाहे आपकी इनकम तीन लाख है, एक लाख है या एक लाख अस्सी हजार है, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको ये फॉर्म फिल करना चाहिए, क्योंकि नोटिफिकेशन में या जब आप फॉर्म फिल करोगे ऐसी कोई भी नहीं है कि आपके पास एक लाख अस्सी हजार है तो आप तभी भरोगे, ठीक है। बस कंडीशन यही है कि आपके घर में किसी के पास डिपो नहीं होना चाहिए, आपका family ground, family background clear होना चाहिए, कोई पुलिस रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए, ना कोई मामला दर्ज होना चाहिए, और आपका व्यवहार बहुत ही शालीन होना चाहिए। ये इस डिपो होल्डर के लिए मांगा गया है। अब जिनका रिकॉर्ड क्लियर होगा उनका नंबर आएगा, वे शॉर्ट लिस्ट होंगे, इसमें कोई धांधलेबाजी नहीं है, फेयर सिलेक्शन है। और अभी भी किसी का कोई डाउट है तो जब आप अपना जो फॉर्म है उसको अपलोड कर दो, उसकी एक फोटोकॉपी निकलवा के अपने सरपंच या अपने विधायक के पास, एमपी के पास ले जाना, जैक जुगाड़ लगवा लेना, ये तो बेसिक सी चीज़ होती हैं। अपनी कोशिश करने में कोई बुराई नहीं है, मैं तो आपको दिल से बताऊंगा और जितनी भी बात बताता हूं मैं आपको दिल से बताता हूं। और इस दिल से बताने के लिए आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें भाई। तो ये थी अभी तक की जानकारी। आठ अगस्त लास्ट डेट है, आपको फॉर्म जरूर भरना चाहिए। इससे अलग मैं आपको एक बात और बता दूं, इस डिपो होल्डर के फॉर्म को तभी भरना जब आपके एरिया में वैकेंसी हो, यानी कि उसी वार्ड के आप होने चाहिए, अदर वार्ड के नहीं भर सकते, उसी गांव के आप होने चाहिए जिस गांव में आप रहते हो, तभी आप फॉर्म फिल कर सकते हो। ऐसा नहीं है रहते कहीं हो भरते हो कहीं का, ठीक, तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। अब इसमें आपका अगर लिस्ट में नाम आता है तो आपको दो हजार रुपये देने पड़ेंगे और सिक्योरिटी के लिए आपको देने पड़ेंगे पाँच हजार। ए, इनसे कोई फर्क नहीं पड़ता, दो हजार पाँच हजार से एक बार लिस्ट में नाम आए तो सही, ठीक है भैया। ये है सारी आपकी जानकारी जो आपको किसी ने नहीं दी। तो इन डॉक्यूमेंट्स को बनवाओ, ले जाओ और तुरंत फॉर्म को फिल करो। आठ अगस्त लास्ट डेट है। मोटा पैसा वाला बनना है तो देख लीजिए, मैंने आपको दिल से बताया सारी बातें। इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और किसी का कोई डाउट हो तो मेरे पास तुरंत कमेंट करें, मैं आपकी कमेंट का जवाब दूंगा। और इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करें। नमस्कार।